आप सभी लोगों का एक बार फिर से स्वागत है हमारे चैनल पर। आज के इस वीडियो में हम लोग प्रैक्टिस सेट फोर, वो भी सामाजिक अध्ययन यानी सोशल साइंस के लिए डिस्कस करने वाले हैं। तो ये सेट है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, वीडियो को लाइक भी करें और शेयर भी करें अगर आपको अच्छी लगती है। तो चलिए शुरू करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए हुए। पहला प्रश्न है, सूची एक को सूची दो के साथ सुमेलित कीजिए, सूचियों के अंत में दिए गए कूट से सही उत्तर चुनिए। तो एक तरफ इसमें दिए हैं जगहों के नाम और एक तरफ दिए हैं कि यहाँ पर किस ब्रिटिश सॉरी यूरोपियन शक्ति का अधिकार था, तो उस उस हिसाब से इसको मैच करना है। तो पौंडचेरी में पौंडचेरी में फ्रांस का कब्जा था, तो ए का हो जाएगा दो, ए का दो हो जाएगा, ए का दो हो जाएगा फ्रांस। गोवा में किसका था? तो गोवा में था पुर्तगालियों का, तो पोर्तुगीज हो जाएगा, यानी बी का थ्री हो जाएगा। और ट्रावनकोर में कौन थे? तो ट्रावनकोर में डेनिश यानी डच थे, तो सी का फोर हो जाएगा और डी का वन हो जाएगा। तो ए का दो, बी का थ्री और सी का फोर और डी का वन, तो ये किसमें है? तो ये है ऑप्शन ए में, तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, छः वर्ष की आयु से चौदह वर्ष की आयु के बीच के सभी बच्चों को शिक्षा का अधिकार है, यह किस में सम्मिलित है? राज्य के नीति निदेशक तत्वों में, मूल अधिकार में या सांविधिक अधिकार है? तो ये किस प्रकार का अधिकार है? राइट आंसर इसमें हो जाएगा टू का, टू का भी मूल अधिकार है। और इसको कब शामिल किया गया था? छियासीवें संविधान संशोधन अधिनियम यानी छियासीवें संविधान संशोधन अधिनियम 2002 के द्वारा इस आर्टिकल को है जोड़ा गया था। ट्वेंटी वन के, twenty one A sorry twenty one, twenty one, twenty one क को इसमें जोड़ा गया था। नेक्स्ट है, प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध में कौन विजयी हुआ था? तो प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध में जो विजयी हुआ था वो कौन था? थ्री का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी हैदर अली। हैदर अली इस युद्ध में विजयी हुआ था। ये युद्ध आपका सत्रह सौ छियासठ से सत्रह सौ उनहत्तर के मध्य में हुआ था। और निजाम, मराठे एवं अंग्रेज हैदर के विरुद्ध एक त्रिगुट संधि में शामिल थे, यानी कि हैदर हैदर अली एक तरफ था और अंग्रेज, मराठे और निजाम ये एक तरफ थे। और हैदर हैदर अली ने अपनी कूटनीति से इस त्रिगुट को तोड़ दिया था और लास्ट में खुद विजयी हो गया था। और मैंगलोर पर सत्रह सौ अड़सठ में इसने अधिकार कर लिया था। नेक्स्ट है, मिलिंद पन्नो या मिलिंद, राजा मिलिंद एवं बौद्ध भिक्षु के मध्य संवाद है, वह भिक्षु कौन थे? तो राजा मिलिंद और एक बौद्ध भिक्षु थे, तो वो बौद्ध भिक्षु कौन थे इसमें पूछा है, तो वो थे नागसेन। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये पाली भाषा में लिखा हुआ ग्रंथ है मिलिंद पन्नो।
नेक्स्ट है, कुशल ग्रामीण प्रशासन के लिए प्रसिद्ध राष्ट्रवंश था। तो ग्रामीण प्रशासन या स्थानीय प्रशासन है वो चोलों का सबसे महत्वपूर्ण था और यहाँ से बहुत सारे सवाल है वो पूछे जाते हैं। और ये बहुत ही इनकी विशेष और असाधारण शक्ति क्षमता थी ग्रामीण प्रशासन के क्षेत्र में। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, भारत का कार्यपालिका अध्यक्ष कौन है, यानी एग्जीक्यूटिव हेड कौन होता है भारत का? सिक्स का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, राष्ट्रपति। नेक्स्ट है, I R twenty और रत्ना दो प्रमुख किस्म हैं, ये किसकी हैं? तो I R twenty और रत्ना ये दो प्रमुख किसकी हैं? ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, धान की। नेक्स्ट है, महारानी विक्टोरिया को भारत की सम्राज्ञी नियुक्त किया गया था। तो महारानी विक्टोरिया को भारत की सम्राज्ञी नियुक्त किया गया था 1877 में। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, 1877। रॉयल टाइटल्स एक्ट है 1776 में पारित किया गया था। इसी अधिनियम के तहत महारानी विक्टोरिया को 1 जनवरी 1877 को दिल्ली दरबार में भारत की सम्राज्ञी है वो घोषित कर दिया था। और सम्राट एडवर्ड सिक्स्थ को सेवेंथ को वर्ष 1903 में तथा जॉर्ज पंचम को 1911 में भारत का सम्राट है वो घोषित किया गया था। नेक्स्ट है, सूची एक को सूची दो के साथ सुमेलित करना है। एक तरफ राजनीतिक दलों के नाम है और एक तरफ उनकी स्थापना वर्ष है। तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई थी 1885 में, ए का तीन हो जाएगा। और भारतीय जनसंघ है ये 1951 में बना था, तो बी का वन हो जाएगा। और कम्युनिस्ट पार्टी है इसकी स्थापना हुई थी, सी का हो जाएगा 1925। और ए I D M K की स्थापना हुई थी 1972, तो डी का टू हो जाएगा। तो ये सुमेलित किसमें है? नाइन का आपका राइट आंसर इसमें हो जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट है, नीली क्रांति यानी ब्लू रिवॉल्यूशन संबंधित है। तो नीली क्रांति का संबंध है मछली उत्पादन से, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है मछली उत्पादन। नेक्स्ट है, ब्रह्म समाज का सिद्धांत आधारित है। तो ब्रह्म समाज का सिद्धांत है किस पर आधारित है? ग्यारह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, एक देववाद पर आधारित है। नेक्स्ट है आपका ट्वेल्व, हजारीबाग, एक तरफ स्थानों के नाम और एक तरफ मिनरल्स के नाम दिए हैं, कौन सा किस चीज़ के लिए फेमस है? तो एक तरफ हजारीबाग, नवेली, झरिया, राउरकेला और दूसरी तरफ कोयला, लोहा, भूरा कोयला यानी लिग्नाइट और अभ्रक, ये नाम दिए हैं। तो हजारीबाग है ये अभ्रक के लिए फेमस है, तो ए का हो जाएगा डी। और नवेली है ये लिग्नाइट के लिए फेमस है, ये तमिलनाडु में है। और झरिया है ये कोयले के लिए फेमस है, झरिया झारखंड में है और इसका ये हो जाएगा। और राउरकेला ये लोहे लोहे के लिए फेमस है। तो इस तरह ये सुमेलित हो जाएंगे। ट्वेल्व का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, वन का डी, टू का सी, थ्री का ए और फोर का बी। नेक्स्ट है, सरदार सरोवर बांध निम्न में से किस नदी पर स्थित है? तो सरदार सरोवर बांध है ये स्थित है नर्मदा नदी पर, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, सूची एक को सूची दो के साथ सुमेलित करना है, तो इसमें संविधान के पार्ट हैं वो दिए हैं और किससे संबंधित पार्ट हैं उसका उल्लेख इसमें किया गया है। तो फोर्टीन में आपका राइट आंसर हो जाएगा, फोर्टीन का option option A right answer हो जाएगा। ए का थ्री, ए का थ्री यानी भारतीय संविधान का भाग नौ, तो ये पंचायतों से संबंधित है, ए का थ्री हो जाएगा। भारतीय संविधान का भाग आठ है तो ये किससे संबंधित है? संघ क्षेत्र से। और भारतीय संविधान का भाग चार का ये मूल कर्तव्यों से संबंधित है और नौ का है ये नगर पालिका से संबंधित है। तो ऑप्शन डी ऑप्शन ए इसमें राइट आंसर है, ऑप्शन ए। नेक्स्ट है, वायुमंडल में उपस्थित ओजोन द्वारा किस विकिरण को अवशोषित किया जाता है? तो ये अवशोषित किया जाता है परावैगनी विकिरण को, ऑप्शन सी इसमें राइट आंसर हो जाएगा, परावैगनी विकिरण। चित्तौड़ का कीर्ति स्तंभ किसके शासनकाल में निर्मित हुआ था? तो चित्तौड़ का जो कीर्ति स्तंभ है ये निर्मित हुआ था राणा कुंभा के शासनकाल में, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, नॉर्मन बोरलॉग को किस क्षेत्र का नोबेल पुरस्कार है वो प्रदान किया गया था? तो शांति का नोबेल पुरस्कार इनको दिया गया था, ऑप्शन डी इसमें राइट आंसर हो जाएगा। सेवनटीन का right answer option D. Next है, निम्न में कौन सी परियोजना उत्तर प्रदेश में पेयजल परियोजना है? शारदा सहायक नहर परियोजना, ज्ञानपुर पंप एवं नहर परियोजना, गोकुल बैराज या पथराई बांध। तो 18 में राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन सी, गोकुल बैराज है, ये पेयजल से संबंधित परियोजना है। बाकी आपकी कृषि सिंचाई परियोजना है। नेक्स्ट है, भारत में उपराष्ट्रपति को पदमुक्त करने संबंधी प्रस्ताव प्रस्तावित किया जा सकता है। तो यहाँ पे उपराष्ट्रपति के लिए पूछा है, 19 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, केवल राज्यसभा में, राज्यसभा में प्रस्तुत किया जाता है। नेक्स्ट है, ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल द्वारा जारी भ्रष्टाचार धारणा सूचकांक यानी करप्शन परसेप्शन इंडेक्स 2020 में भारत का स्थान कौन सा है? तो 20 का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, 86वां स्थान भारत को मिला है। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय महिला आयोग की स्थापना कब हुई थी? तो 1992 में राष्ट्रीय महिला आयोग की स्थापना है वो की गई थी। 21 का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। नेक्स्ट है, भारत के किस प्रधानमंत्री की मृत्यु देश के बाहर हुई थी? लाल बहादुर शास्त्री, रशिया में ताशकंद में इनकी डेथ हुई थी और आज तक इस चीज़ का पता नहीं चला। ऑप्शन सी इसमें राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा एक संविधानितर संस्था है? वित्त आयोग, निर्वाचन आयोग, अंतर्राज्यीय परिषद या नीति आयोग।
तो देखिए संवैधानिकतर संस्था है नीति आयोग, बाकी ये संवैधानिक संस्थाएँ सारी। इसका 262 में उल्लेख है, 280 में उल्लेख है और 324 में इसका उल्लेख है। लेकिन ये सरकार के कार्यपालक आदेश के द्वारा निर्मित है नीति आयोग, जिसका गठन 2015 में हुआ था योजना आयोग के स्थान पर। नेक्स्ट है, निम्न में कौन सही है? संघ लोक सेवा आयोग एक संवैधानिक संगठन है या नियामक वैधानिक संसदीय क्या है? तो ये संवैधानिक संगठन है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। Twenty four right answer option D. Next है, वेटलैंड दिवस है वो कब मनाया जाता है? दो फरवरी को। वेटलैंड दिवस दो फरवरी। इस बार का थीम क्या था? नेक्स्ट है, निम्न में से किसे एक दबाव समूह माना जा सकता है? तो लोकसभा के सदस्य, पंचायत के सदस्य, मंत्रिमंडल के सदस्य या मजदूर संघ के सदस्य। तो प्रेशर ग्रुप्स के रूप में माना जाता है मजदूर संघ के सदस्य। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, आबू का जैन मंदिर किससे बना है? तो आबू के जैन मंदिर का निर्माण है वो किस प्रकार के पत्थर से किया गया है? तो ये संगमरमर से बनाया गया है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, प्राचीन भारत के एक महान शिक्षा केंद्र विक्रमशिला महाविहार की स्थापना है वो किसके द्वारा की गई थी? तो विक्रमशिला महाविहार है ये पाल शासकों ने बनवाया था, पाल वंश के जो राजा थे, तो इसमें धर्मपाल राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन सी। नेक्स्ट है, राजा भोज ने शासन किया था। राजा भोज ने कहाँ पर शासन किया था? तो ये राजा भोज एमपी से, एमपी में इनका शासन था और ये परमार वंश के शासक थे। तो इनमें से राइट आंसर देखिए, उज्जैन भी एमपी में है, धार भी एमपी में है, तो इनमें से होगा जो भी होगा। ट्वेंटी नाइन का आपका राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर ऑप्शन बी, धार इनकी राजधानी थी धार में, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, अलारा कलाम कौन थे? तो अला, अलारा कलाम है ये, ये बुद्ध के, वो बुद्ध से संबंधित है, तो ये सांख्य दर्शन के आचार्य थे जो कि भगवान बुद्ध के गुरु थे पहले, तो सांख्य दर्शन के आचार्य थे। थर्टी का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, लेकिन ध्यान देना है ये बुद्ध इनके शिष्य थे, यानी ये बुद्ध के गुरु थे। नेक्स्ट है, चीनी यात्री ह्वेनसांग ने किस विश्वविद्यालय में अध्ययन किया था? तो चीनी यात्री ह्वेनसांग ने जिस विश्वविद्यालय में अध्ययन किया था उसका नाम यहाँ पे पूछा है। थर्टी वन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी नालंदा। भागवत धर्म के प्रवर्तक हैं, तो भागवत धर्म के प्रवर्तक किसको माना जाता है? Thirty two Krishna, option B right answer. Krishna के संबंध में उल्लेख है वो किस उपनिषद में मिलता है? तो वो छांदोग्य उपनिषद में मिलता है। नेक्स्ट है, भारत में पर्यावरण संरक्षण अधिनियम पारित किया गया था। तो भारत में पर्यावरण संरक्षण अधिनियम है वो पारित किया गया था 1986 में, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, कौन सही सुमेलित है? काकतीय, देवगिरी, होयसल, द्वार समुद्र, यादव, वारंगल और पांड्या, मदुरा। तो इनमें जो सुमेलित है सही वो है ऑप्शन बी होयसल, द्वार समुद्र के होयसल। और होयसल वंश की स्थापना है वह विष्णुवर्धन के द्वारा की गई थी। तो विष्णुवर्धन दो जगह है, एक चालुक्य वंश में एक शाखा है पूर्वी चालुक्य उसमें भी विष्णुवर्धन है और होयसल में भी विष्णुवर्धन ही संस्थापक है, तो ऑप्शन बी इसमें राइट आंसर हो जाएगा। ये द्वार समुद्र के होयसल थे, बाकी इसमें कोई सम्मिलित नहीं है। नेक्स्ट है, निम्न में कौन हैदराबाद के स्वतंत्र राज्य का संस्थापक था? तो ये था चिनकिलिच खां, ऑप्शन डी इसमें राइट आंसर हो जाएगा। Thirty five right answer option D. Next है, दिल्ली सल्तनत का कौन सा सुल्तान लाख बख्श के नाम से जाना जाता है? कुतुबुद्दीन ऐबक को जाना जाता है, ऑप्शन डी इसमें राइट आंसर हो जाएगा। Thirty thirty six right answer option D Qutubuddin Aibak. Next है आपके लिए सवाल, बक दसवंत और बसावन नामक प्रसिद्ध चित्रकार किस मुगल सम्राट के राज दरबारी थे? तो दसवंत और बसावन है ये अकबर के कालीन चित्रकार थे, तो ऑप्शन ए इसमें राइट आंसर हो जाएगा। दसवंत बसावन अकबर के समय के चित, प्रमुख चित्रकार थे। नेक्स्ट है, सत्रह सौ तिहत्तर में जिज मोहम्मद शाही पुस्तक जो नक्षत्रों संबंधी ज्ञान से संबंधित है, इसके लेखक कौन है? तो ये लेखक, इसके लेखक थे, थर्टी एट का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, जयपुर के सवाई जयसिंह। सवाई नाम है ये घास के मैदानों से पड़ा है, इस इलाके में जो घास के मैदान है उनसे, और ये जयपुर के महाराजा थे सवाई जयसिंह, उनके द्वारा जिज मोहम्मद शाही पुस्तक का और पुस्तक की रचना है वो की गई और इसमें नक्षत्रों संबंधी ज्ञान का उल्लेख है। नेक्स्ट है, भारतीय मरुस्थल की एक महत्वपूर्ण नदी है, तो भारतीय मरुस्थल की महत्वपूर्ण नदी है लूनी, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। जो जिसका ऊपरी पार्ट है वो मीठे जल का है और निचला पार्ट है वो खारे जल का है। नेक्स्ट है, जादूगुड़ा का संबंध है, तो जादूगुड़ा के खाने हैं वो किससे रिलेटेड हैं? तो ये यूरेनियम से रिलेटेड है और रिलेटेड है, ऑप्शन सी इसमें राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, भारत की सबसे बड़ी जनजाति कौन सी है? तो इनमें से भारत की जो सबसे बड़ी जनजाति है वो है फोर्टी वन का सी भील। नेक्स्ट, ओजोन परत कहाँ पाई जाती है? तो ये समताप मंडल में पाई जाती है, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। स्ट्रेटोफे स्ट्रेटोफेयर यानी कि समताप मंडल। नेक्स्ट है, पानीपत के तीसरे युद्ध में निम्न में से किसने मराठों को हराया था? तो पानीपत के थर्ड युद्ध में मराठों को हराया था अफगानों ने, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा अफगान। नेक्स्ट है, 1932 में पूना पैक्ट के बाद हरिजन सेवक संघ की स्थापना हुई थी, जिसके अध्यक्ष थे, तो हरिजन सेवक संघ की स्थापना है वो किसने की थी? तो हरिजन सेवक संघ की स्थापना गांधी जी ने की थी और इसके जो अध्यक्ष बनाए गए थे वो थे घनश्याम दास बिड़ला, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, 1940 में मुस्लिम लीग के अधिवेशन में पाकिस्तान के सृजन का प्रस्ताव है वो किसने रखा था? तो पाकिस्तान के सृजन का प्रस्ताव ये रखा था फजलुल हक ने, ऑप्शन डी इसमें राइट आंसर हो जाएगा। फजलुल हक और अहमद अली ने इसका अनुमोदन किया था।
नेक्स्ट है, अमेरिकी पत्रकार जो महात्मा गांधी के भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान उनके साथ था, उसका नाम क्या है? तो भारत छोड़ो आंदोलन के समय में गांधी जी के साथ जो पत्रकार था उसका नाम था लुई फिशर। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन से देश पाक स्ट्रेट से जुड़े हुए हैं? तो ये जुड़े हैं भारत और श्रीलंका। ऑप्शन ए इसमें राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित घटनाओं पर विचार कीजिए और उन्हें कालक्रमानुसार व्यवस्थित कीजिए। क्रिप्स मिशन, अगस्त प्रस्ताव, नेहरू रिपोर्ट, वेवेल योजना। तो नेहरू रिपोर्ट है ये कब आई थी? 48 में। इसमें आपका राइट आंसर हो जा हो जा रहा है ऑप्शन बी, यानी सबसे पहले नेहरू रिपोर्ट है, फिर उसके बाद अगस्त प्रस्ताव है, फिर क्रिप्स मिशन है, फिर वेवेल योजना है। तो नेहरू रिपोर्ट है ये 1928 में आई थी, अगस्त प्रस्ताव 1940 में, क्रिप्स मिशन 1942 में, वेवेल योजना 1945 में। तो ऑप्शन बी इसमें राइट आंसर है। नेक्स्ट है, 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद भारत का कौन सा भाग पुर्तगाल के अधीन रहा? तो गोवा रहा था। ऑप्शन ए इसमें राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, स्वाधीन भारत की प्रथम औद्योगिक नीति जिस वर्ष घोषित की गई थी वह वर्ष कौन सा था? तो 50 का राइट आंसर ऑप्शन बी 1948 में। भारतीय उपमहाद्वीप मूलतः एक अंग है, तो भारतीय उपमहाद्वीप है ये मूलतः अंग है गोंडवाना लैंड का। ऑप्शन डी इसमें राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, भारत के विभाजन के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? तो भारत का विभाजन हुआ था उस समय अध्यक्ष कौन थे? 52 का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, जे बी कृपलानी। जब भारत का विभाजन हो रहा था तो कृपलानी थे। वैसे 1946 तक अबुल कलाम थे, फिर ये जब विभाजन हुआ सैंतालीस में तब जे बी कृपलानी थे। नेक्स्ट है, हंटर आयोग की नियुक्ति की गई थी, तो हंटर आयोग की नियुक्ति है जलियांवाला बाग हत्याकांड के बाद उसकी जांच के लिए की गई थी। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, हिमाचल प्रदेश में स्थित दर्रा है, तो शिपकीला दर्रा है ये हिमाचल प्रदेश में स्थित है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट सवाल देखते हैं, भारतीय टकसाल कहाँ स्थापित नहीं की गई है? तो इनमें से कौन सी एक जगह है जहाँ पर भारतीय टकसाल यानी मिंट नहीं है? 55 का राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन ए लखनऊ में नहीं है, बाकी मुंबई में भी है, नोएडा में भी है, हैदराबाद में भी है। नेक्स्ट है, विश्व का एकमात्र प्लावी पार्क स्थित है। प्लावी यानी फ्लोटिंग, फ्लोटिंग नेशनल पार्क स्थित है मणिपुर में, केबल लैमजाओ। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, मणिपुर। नेक्स्ट है, कर्क रेखा मकर रेखा के बीच का क्षेत्र क्या कहलाता है? तो कर्क रेखा और मकर रेखा के बीच का जो क्षेत्र है 57 का सी हो जाएगा, उसको कहते हैं tropical region. Option C tropical यानी उष्णकटिबंधीय। और कर्क रेखा से और सब पोलर तक का जो रीजन है उसको बोलते हैं टेम्परेट रीजन, जिसमें कोल्ड और वार्म दोनों ही प्रकार के टेम्परेट हैं वो पाए जाते हैं। नेक्स्ट है, भारतीय जूट उद्योग के लिए प्रसिद्ध प्रतिद्वंदी कौन है? तो ये बांग्लादेश है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। 58 right answer option C. Next है, निम्न में से कौन सौर परिवार से संबंधित नहीं है?
तो इनमें जो सौर परिवार से संबंधित नहीं है, धूमकेतु, क्षुद्र ग्रह ग्रह, निहारिका, तो 59 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी निहारिका। ये देखिए निहारिका है वो उत्पत्ति से संबंधित है, परिवार से संबंधित नहीं है, इसीलिए निहारिका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है हिमालय पर्वत श्रृंखला किसका उदाहरण है? तो ये वलित पर्वत का उदाहरण है, यानी नए वलित पर्वत, यानी new new fold mountains. Option D इसमें राइट आंसर हो जाएगा। कोंकण रेलवे है वो किसको जोड़ता है? तो ये जोड़ता है 61 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, रोहा से मैंगलोर को कोंकण रेलवे। और जो सबसे ऊंचा आर्क ब्रिज है वो कोंकण रेलवे के द्वारा ही लद्दाख में बनाया जा रहा है। नेक्स्ट है राष्ट्रीय धरोहर विकास संवर्धन योजना हृदय में उत्तर प्रदेश के किस शहर का चयन है वो किया गया है? तो हृदय योजना में उत्तर प्रदेश के दो शहर हैं, वाराणसी और मथुरा। नेक्स्ट है उत्तर अमेरिका के प्रेयरी हैं, तो ये क्या है? तो ये घास के मैदान है, शीतोष्ण घास के मैदान। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन सा अधिकार भारतीय संविधान द्वारा मौलिक अधिकार के रूप में नहीं दिया गया है? तो भारतीय संविधान द्वारा नैतिक मौलिक अधिकार के रूप में जो नहीं दिया गया है वो संपत्ति का अधिकार, option C. Sixty four right answer option C, लेकिन मूल संविधान में था, बाद में हटा दिया गया। नेक्स्ट है सिक्सटी फाइव, भारतीय संविधान के किस मौलिक अधिकार में कहा गया है कि सभी लोगों को देश का कानून बराबर सुरक्षा है वो प्रदान करेगा? तो सिक्सटी फाइव का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, समानता का अधिकार। नेक्स्ट है सूची एक को सूची दो के साथ सुमेलित करना, एक तरफ योजनाएं और एक तरफ उनके प्रारंभ करने की डेट है। तो स्वर्ण जयंती ग्राम स्वराज योजना, स्वर्ण जयंती शहरी रोजगार योजना, जवाहर रोजगार योजना, राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन यानी एन आर एल एम, तो ये कहाँ पर है, सॉरी ये कब से स्टार्ट किए गए हैं? तो राइट आंसर इसमें आपका हो जाएगा सिक्सटी सिक्स में राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, यानी कि ए का थ्री, ए का थ्री हो जाएगा। स्वर्ण जयंती ग्राम रोजगार योजना है ये नाइनटीन नाइन्टी नाइन में शुरू हुई थी और बी का एक हो जाएगा। स्वर्ण जयंती शहरी रोजगार योजना है ये नाइनटीन नाइन्टी सेवन में शुरू हुई और जवाहर रोजगार योजना है ये हो जाएगा सी का दो नाइनटीन एट्टी नाइन में। राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन है ये हुआ था दो हज़ार पाँच में, डी का फोर हो जाएगा। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन सा एक भारतीय रिजर्व बैंक का कार्य नहीं है? तो करेंसी का नियमन, विदेशी व्यापार का नियमन, साख का नियमन या देश के विदेश विनिमय कोष का रखरखाव एवं प्रबंधन। तो विदेशी व्यापार का नियमन है ये आरबीआई का काम नहीं है। सिक्सटी सेवन में राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा।
नेक्स्ट है, अदृश्य निर्यात का अर्थ होता है, तो अदृश्य निर्यात का अर्थ क्या होता है? 68 का राइट आंसर हो जाएगा सेवाओं का निर्यात, ऑप्शन ए। नेक्स्ट है, व्यापार करने की सुविधा सूचकांक को कौन बनाता है एवं प्रकाशित करता है? तो व्यापार करने की सुविधा सूचकांक को जो बनाता है, ease of doing business index है, उसकी बात यहाँ पे हो रही है। 69 का राइट आंसर हो जाएगा विश्व बैंक समूह। नेक्स्ट है, भारत में प्रशासन की सबसे महत्वपूर्ण इकाई है, तो प्रशासन की सबसे महत्वपूर्ण इकाई भारत में जो मानी जाती है वो है जिला, ऑप्शन सी। नेक्स्ट है, जिले में आपराधिक मामलों के लिए सर्वोच्च अदालत होती है, तो आपराधिक मामलों की बात हो रही है। 71 का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा सत्र न्यायालय। नेक्स्ट है, भारत में निम्नलिखित में से कौन नवीकरणीय ऊर्जा स्रोत सर्वाधिक संभाव्यता वाला है? तो नवीकरणीय ऊर्जा स्रोत जिसकी संभावनाएँ आगे बहुत हैं। 72 का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा सौर शक्ति यानी सोलर एनर्जी। नेक्स्ट है 73, केंद्रीय मंत्रिमंडल द्वारा राष्ट्रीय सड़क सुरक्षा नीति स्वीकृत कब की गई थी? 73 का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा 2010 में। अंतर्राष्ट्रीय टाइगर दिवस कब मनाया जाता है? तो ये जुलाई में मनाया जाता है। सारी डेट है वो जुलाई की ही दी हुई है, तो इसमें आपको एग्जैक्ट डेट है वो याद रखनी है, 29 जुलाई को इसको मनाया जाता है। नेक्स्ट है, संविधान का प्रथम अधिवेशन जो वर्ष 1951 में पारित हुआ निम्न में से किससे संबंधित था? तो प्रथम संशोधन, सॉरी यहाँ पे पूछा है प्रथम संशोधन, तो ये था भूमि संबंधी सुधारों से, ऑप्शन सी इसमें राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, कौटिल्य का अर्थशास्त्र है एक, तो कौटिल्य का अर्थशास्त्र है ये किससे रिलेटेड है? तो ये शासन के सिद्धांतों की पुस्तक है, ऑप्शन डी इसमें राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, डब्ल्यू डब्ल्यू एफ यानी वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड का प्रतीक कौन सा जानवर है? तो ये पांडा है, ऑप्शन बी इसमें राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, किसान सॉरी कार्बन क्रेडिट का दृष्टिकोण इनमें से किससे शुरू हुआ था? कार्बन क्रेडिट की जो धारणा है ये शुरू हुई थी क्योटो प्रोटोकॉल से, ऑप्शन ए इसमें राइट आंसर हो जाएगा। 78 right answer option A. Next देखते हैं, पृथ्वी का सर्वाधिक बृहद पारिस्थितिकी तंत्र निम्न में से कौन सा है? तो इसमें बड़ा पारिस्थितिकी तंत्र है वो पूछा है, तो ये हो जाएगा 79 का ऑप्शन डी जैवमंडल। नेक्स्ट है, सूची एक को सूची दो के साथ सुमेलित करना है। V V Giri national labour institute, central drug research institute, national Jwalma institute for और सेंट्रल इंस्टीट्यूट फॉर रिसर्च, तो ये कहाँ पर है? वीवी गिरी वाला है एट्टी, एट्टी में राइट आंसर ऑप्शन डी है, तो ऑप्शन डी ए का फोर हो जाएगा, नोएडा में है वीवी गिरी।
ए का फोर नोएडा और सी का तीन, बी का तीन हो जाएगा। सेंट्रल ड्रग रिसर्च इंस्टीट्यूट तो ये लखनऊ में है और ये लेप्रोसी वाला है, ये है सी का हो जाएगा एक आगरा में, सी का एक और जो बचा D central institute for reserve है, रिसर्च है तो डी का दो हो जाएगा। यानी रिसर्च ऑन कैटल, इसमें टाइपिंग है वो थोड़ा वैसे हो रही है, देखिए यहाँ से यहाँ तक इसका नाम दिया है, तो ये मेरठ में है, डी का वन हो जाएगा, डी का टू हो जाएगा मेरठ। तो इस तरह ऑप्शन डी इसमें सुमेलित है। नेक्स्ट देखते हैं, निम्न में से कौन सही सुमेलित नहीं है? संस्थान और स्थान। भारतीय सब्जी अनुसंधान संस्थान बनारस, केंद्रीय उपोष्ण उद्यान अनुसंधान संस्थान श्रीनगर, भारतीय गन्ना अनुसंधान संस्थान लखनऊ, केंद्रीय दलहन अनुसंधान संस्थान कानपुर। तो केंद्रीय उपोष्ण उद्यान अनुसंधान संस्थान है ये बन श्रीनगर में नहीं होकर के लखनऊ में स्थित है, तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, यही सही सुमेलित नहीं है। नेक्स्ट है, निम्न में कौन सही सुमेलित नहीं है? ओजोन, क्लोरोफ्लोरोकार्बन, अम्ल वर्षा, नाइट्रिक एसिड, रॉकेट ईंधन, केरोसिन तेल, ग्रीन हाउस प्रभाव, कार्बन डाइऑक्साइड। तो 82 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, नाइट्रिक एसिड है, ये अम्ल वर्षा के लिए जिम्मेदार नहीं है। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान के अंतर्गत निम्नलिखित अधिकारों में से कौन सा एक अधिकार सभी व्यक्तियों को प्राप्त है? तो पंद्रह, सोलह, उन्नीस, उनतीस, तीस को छोड़कर सभी को प्राप्त, बाकी मौलिक मौलिक अधिकार हैं वो सभी को प्राप्त हैं। तो विधि के समान संरक्षण का अधिकार है वो ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, भारतीय राजनीतिक सिद्धांत में, राजनीतिक व्यवस्था में इनमें से कौन सर्वोच्च है? तो राजनीतिक व्यवस्था में जो सर्वोच्च है वो है संविधान, ऑप्शन बी, संविधान से ऊपर कोई भी नहीं है। नेक्स्ट है, निम्न में से किस विधायी सदन को समाप्त किया जा सकता है? तो देखिए विधानसभा, लोकसभा और राज्यसभा, तो यहाँ पे पूछ रही है समाप्त होने की बात, तो विधान परिषद हो जाएगा। 85 का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, विधान परिषद। इसको भंग नहीं किया जा सकता पर समाप्त किया जा सकता है। नेक्स्ट है, एक क्षेत्र पंचायत का क्षेत्र निर्धारित किया जाता है, तो एक क्षेत्र पंचायत का क्षेत्र है वो राज्य सरकार द्वारा निर्धारित किया जाता है, ऑप्शन बी। क्षणिकवाद का प्रतिपादन किसने किया था? 87 में राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, बुद्ध ने क्षणिकवाद का प्रतिपादन किया था। नेक्स्ट है, महावीर का प्रथम शिष्य था, यानी महावीर जैन जो थे उनका प्रथम शिष्य कौन था? 88 का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, जमाली का दामाद था। नेक्स्ट है, भारत में निर्धनता के स्तर का आकलन ही किया जाता है, ये हर मॉक टेस्ट में ये सवाल रिपीट हो रहा है। परिवार के उपभोग व्यय के आधार पर, ऑप्शन सी इसमें राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, जनसंख्या में प्रतिशत की दृष्टि से शीर्ष अनुसूचित जाति वाला राज्य कौन सा है? तो अनुसूचित जाति वाला राज्य पूछा है परसेंटेज के हिसाब से, 90 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी पंजाब।
नेक्स्ट है, कालबेलिया भाव में लोक नृत्य किस राज्य का है, जिसे 2010 में यूनेस्को ने मानवता की अमूर्त सांस्कृतिक विरासत की प्रतिनिधि सूची में शामिल किया है? तो ये राजस्थान का है 91 का एक राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, मृदा की लवणता मापी जाती है तो मृदा की लवणता है वो किससे मापी जाती है? 92 का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, चालकता मापी से। नेक्स्ट है, Indian financial system code IFSC कितने अंक या अक्षरों का होता है? तो इंडियन फाइनेंशियल सिस्टम कोड है वो कितने अंकों का है? 93 का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, 11 अंकीय। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2013 कब प्रभावी हुआ था? तो ये प्रभावी हो गया था 94 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी 2013 में ही। सीमावर्ती क्षेत्र में सड़कों का निर्माण तथा बंदरगाहों एवं बड़े शहरों को जोड़ने हेतु भारत सरकार ने कौन सी योजना परियोजनाओं को चलाया है? तो सीमावर्ती क्षेत्रों को जोड़ने के लिए, बंदरगाह को जोड़ने के लिए जो परियोजना है 95 का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, भारतमाला। नेक्स्ट है, हिंदुस्तानी संगीत के लोकप्रिय किराना घराना का संबंध किस राज्य से है? तो ये संबंध है ऑप्शन ए उत्तर प्रदेश से, किराना घराना उत्तर प्रदेश। नेक्स्ट है, निम्न में कौन सही सुमेलित नहीं है? साहित्य अकादमी 1958, संगीत नाटक अकादमी 1951, ललित कला अकादमी 1945 और इंदिरा गांधी राष्ट्रीय कला केंद्र 1989। तो 97 का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, ये सही सुमेलित नहीं है, बाकी सब सही सुमेलित हैं। नेक्स्ट देखते हैं, भारतीय रिजर्व बैंक में कितने रुपए मूल्य के नोट को छापा जा सकता है? तो 98 का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, दस हज़ार रुपये। नेक्स्ट है, भारत की लगभग कितने प्रतिशत आबादी 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश में रहती है? तो उत्तर देश की कुल आबादी का उत्तर प्रदेश में जो हिस्सा रहता है वो रहता है 16.50 परसेंट, ऑप्शन ए। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सही सुमेलित नहीं है? तो एग्जिम बैंक एट्टी नाइनटीन एटी टू और रा, राष्ट्रीय आवास बैंक 1988, भारतीय राष्ट्रीय कृषि ग्रामीण विकास बैंक 1982 और सिडबी यानी भारतीय लघु उद्योग बैंक विकास बैंक 1996। इनमें कौन सही सुमेलित नहीं है? तो डी है, इसमें सही सुमेलित नहीं है। सिडबी की स्थापना है वो 96 में नहीं होकर के हुई थी 1990 नाइन्टी में, यानी 1990 में। 1990 में सिडबी की स्थापना है वो की गई थी, इसलिए डी सुमेलित नहीं है। तो ये एसएसटी का मॉक टेस्ट नंबर फोर था, तो कल आपके लिए फिफ्थ नंबर का आ जाएगा। तो सब मॉक टेस्ट है, सब फॉलो करते रहें। चलिए नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, थैंक यू.